हलो दोस्तो आज हम बात करने जा रहे हैं मान सरोवर यात्रा के लिए भारत सरकार ने जो एक नई सड़क कर्यमान किया है उसके बारे में तो हम इस वीडियो में देखेंगे कि यह सड़क कहा से होकर जाने वाली है क्या विशिष्टाय है इस सड़क की और भारत को इससे क्या फाइदा हो सकता है हम यह भी जानेंगे कि इस सड़क का विरोध नेपाल क्यों कर रहा है और इस नेपाल की विरोध के उपर भारत ने क्य तो विडियो अंतक जरूर देखे भारत सरकार ने इस सड़क की निर्मान की जिम्मेदारी बी यारो के कंदों के उपर रखी हुई थी मानसरोवर की लोकेशन मानसरोवर चीन देश में आता है जिससे यातरियों को पॉर्डर क्रॉस करके चीन में जाना पड़ता है इस यात्रा की दूसरी एक खास बात है कि मानसरोवर के पास ही कैलश करवात आता है चो बुद्धिस्त जयन और इंदु लोगों में बहुत ही जादा थी इसे लगने वाला समय यह यात्रा पूरी करने के लिए दू रास्तों का यूज़ किया जाता था पहला रास्ता था जो काटमंडू होकर गुजरता था और दूसरा रास्ता जो सिक्किम के नतुला पास से होकर चीन में जाता था और आपको मैं आप में देख के पता चली गया होगा कि इतना लंबा रूप लेने के कारण ही इस यात्रा को पूरा करने के लिए कम से कम पास दिनों का समय लगता था तो इसी लिए भारत सरकार ने एक नए रास्ते के बारे में सोचना उचित समझा और उसी के लिए उन्होंने एक 80 किलोमेटर लंबी सड़क कर नेर्मान किया जो लिपुले पास तक जाता है और उसके बाद आप चीम में प्रविश करके मानसरवर की यात्रा कर सकते हैं जो भारत सीमा से सिर्फ 20 किलोमेटर की दूरी पे हैं इस से ही जो पहली यात्रा पाश दिन तक लंबी हुआ कती थी वहां भी सिर्फ दो दिनों मे पूरी की जा सकेगी अगर इस सड़क की निर्मान की बात की जाए तो यह काम उतना आसान नहीं था यह रीजन पहाडों से भरा हुआ और कंस्ट्रक्शन के लिए बहुत डिफिकल्ट रीजन है इसलिए इस सड़क निर्मान में भारत सरकार को उसके चिनोंक हेलिकॉप्टर की मदद लेनी पड़ी इन हेलिकॉप्टर की सहायता से ही रोड कंस्ट्रक्शन का सारा कामान और बशिन रीज को ज़रूरत वाली जगाओ पे ले जाया गया इस सड़क की निर्मान से बॉर्डर विलेज़स और सिक्रिटी फोर्सेस को बहुत सारे फायदे हो सकते हैं जैसे की यात्रयोक यावागवन से वहाँ टूरिजम इंडस्ट्री डवलप हो सकती है और सिक्रिटी फोर्सेस को बॉर्डर तक आने जाने के लिए बहुत ही आसानी हो जाएगी तीसरा फायदा ये जो मैं पहले ही बता चुका हूँ यात्रियोक दियात्रा का टाइम बार जिनों से कट कर दो दिनों तक रह जाएगा तो अब हम देते हैं इस रोड कंस्ट्रक्शन से नेपाल को क्या लिक्कत है नेपाल का कहना है कि ये रोड का कंस्ट्रक्शन जो लिगू लेग के पास किया गया है उसमें से कुछ रीजन को नेपाल अपनी टेरिटरी मानता है इसकी लिए उसने इस road construction का विरोध किया है और यह विरोध जताने के लिए उसके foreign ministry में एक press release भी चारी कर दिया है उसकी वज़े से अभी काटमांडू में इसके खिलाफ प्रदर्शन भी होने लग गये है पर इसके बाद भारत सरकार भी चुप नहीं बैटने वाली थी उसने भी नेपाल के claim को reject कर दिया भारत सरकार ने कहा है कि यह और सड़क पूरी तरीके से भारतियों सीमा के अंदर ही बनाई गई है और दूसरी बात इस सड़क का कंस्ट्रक्शन पहले से मोजूद सड़क पर ही किया गया है और ना ही इसके कोई चोड़ाई बढ़ाई गई है इसलिए इस पर किसी का भी अपत्ती लेना ठीक नहीं आपको क्या लगता है कि यह रोग कंस्ट्रक्शन सच में फाइदेवन्द हो पाएगी या नहीं हमें यह कमेंट करके ज़रूर बताए ऐसे ही वीडियो देखने के लिए शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूले अगली बार फिर मिलेंगे ऐसे ही एक रोचक वीडियो के साथ तब तब के लिए अलविदा